नमस्कार दोस्तों, वेलकम बैक, मैं डॉक्टर सुशिल दुबे, होमेपतिक कंसल्टन्ट, पाउंडर अफ इयॉन होमेपतिक ग्रूप, टीचर एन ट्रेनर स्वागत करता हूँ आपका अपने इस चानल पर इयॉन रूब्रिक मोडियूल, इयॉन होमियो क्लास 1 और इयॉन होमियो क्लास 2 को आप लोगों के सहीयोग से अपार सफलता हासिल हुई इसी सीरीज को आगे बढ़ाते हुए टीम इयॉन एक बार फिर से एक ऐसा ही ओनलाइन वाट्साप प्रोग्राम लाँच कर रही है जिसका नाम है इयॉन पाटशाला इयॉन के लेक्चर्स में हम लोग स्टूडेंट्स की सोच खोलते हैं उनका होमियोपती के प्रती नजरिया बदलते हैं उनको इंस्पायर करते हैं उनको सही रास्ता दिखाते हैं उनको जगाते हैं हमारे मेंटर्स उनकी उंगली पकड़ कर लिटरली उनकी उंगली पर उनका मार्गदर्शन करते हैं, ताकि वो होमियोपती की प्राक्टिस को कर पाएं और अपने अंदर के उस डर से जीत पाएं, जो उन्हें होमियोपती प्राक्टिस करने से रोकता है। इयॉन पार्टशाला को अटेंड करने के बाद आपकी दिशा और दशा दोनों बदल सकती है। फिर चाहे आप पाइनल एर में हों, या फिर आप अपने इंटर्नशिप में हों, या फिर आप कोई MDPG स्टूडन्ट हों, होमियोपती के, या फिर आप एक प्राक्टिसनर हों, आप सभी को ये इयॉन पार्टशाला जरूर जोइन करनी चाहिए। आपका ग्यान तभी शक्ति देता है जब आप उसे एक्शन में लाते हैं। अक्सर हम लोग एक आइडियल टाइम का इंतजार करते रहते हैं और सोचते हैं कि हमारे एक दिन हमारा रास्ता खुलेगा, हम ये भूल जाते हैं कि रास्ते चलने से बनते हैं ना कि इंतजार करके बैठे रहने से। कुछ ना करने से तो बहतर है कि कुछ किया जाए। एक्शन चाहे कितना भी छोटा क्यों ना हो, वो हमेशा हमारी और आपकी इच्छाओं से उपर होता है। तो इसलिए एक्शन पिछला जो भी हुआ है, वो जा चुका है। भविश्य सिर्फ इमाजीनेशन है। केवल यही दिन आज का जो हमारे और आपके पास है यही दिन है जिसको हम सही तरीके से इस्तमाल कर सकते हैं। तो उसे सही तरीके से खर्च करिए। उसे जगह पर अपने कीमती समय इनवे लेर्निंग पर, अपने माइन्ड को ट्रेंड करने पर. यान पार्चाला में आप सभी का स्वागत है इसे जरूर जाइन करिए. सब्सक्राइब में हम बात करते हैं केस टेकींग पर हम बात करेंगे अलग-अलग तरीकों के जो केसि टेकींग के अलग अलग टेखनिक्स हैं उन पर हम बात करेंगे हम बात करेंगे बच्चों में केस टेगिंग कैसे लिया जाए पीडियाट्रिक केस टेगिंग कैसी की जाए हम बात करेंगे acute conditions में या कोई emergency condition जब हो जाती है तो उस समय हम किस तरीके से केस लें किसी case को analyze कैसे किया जाए characteristic symptoms को कैसे पहचाना जाए उन्हें rubrics में कैसे convert किया जाए mind rubrics को कैसे समझा जाए और कैसे उसे सटीक तरीके से बिना कोई गलती किये उसे इस्तमाल में लाया जाए इसमें हम case studies के माध्यम से केवल practical बातों पर जोर देते हैं case studies के माध्यम से हम remedies को समझाते हैं और remedies को समझते हैं right remedy तक आप कैसे पहुंचेंगे कैसे आप एक सही medicine का selection कर पाएं यह हम उसमें सिखाते हैं आपके सारे सवालों का expert panel द्वारा जवाब दिया जाएगा एक महीने का course है शनिवार रविवार को lectures होंगे और दो बज़े से चार बज़े तक का समय है एक अगस्ट यानि ऑगस्ट 2018 से यह शुरू हो रहा है नीचे दिये गए नंबरों पर आप संपर कर सकते हैं और आज ही अपना registration करवाईए तहा है इस video को इस message को अपने दोस्तों के साथ अपने जुनिorn's के साथ श.्ष.र साथ अपने स्टूर्ट्फ की साथ श.ेयर कर एं और उनको हामिपती प्रैक्टिस करने के लिए हैं हो सकता है यह उनकी धशा और दिशा दोनों बदल और धन्यवाज शुक्रिया ठैंक यू